नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों, आपके आधार पर कितने sim activate हैं आप ये कैसे पता कर पाओगे। जी हाँ, जैसे कि अभी क्या है कि 2024 में आपके सिम के रिलेटेड, आपके सिम के सिक्योरिटी के रिलेटेड, आपके आधार की सिक्योरिटी से रिलेटेड बहुत सारे नए अपडेट किए गए हैं, बहुत सारे यहाँ पे प्रोटेक्शन लगाए गए हैं, जिससे कि पहले क्या था, 2024 के पहले जब ये नियम लागू नहीं हुए थे तो वहाँ पे आपको सिम अगर लेना होता था तो पहले तो आपको बिना आपके किसी आधार के, बिना किसी आइडेंटिटी के आपको सिम दे दिया जाता था। लेकिन अगर आपको सिम आइडेंटिटी से लेना है तो उसके लिए आपको करना क्या होता था कि आप अपना आधार लगाते थे, आप किसी स्टोर पे विजिट करते थे या फिर आप किसी लोकल वेंडर के पास जाते थे, वहाँ पे जाके सिम अगर आप परचेज करते थे तो वहाँ पे अपना आधार आप फोटो कॉपी देते थे और सिम आप लेके चले आते थे। लेकिन जो आप आधार की फ़ोटो कॉपी देते थे तो वहाँ पे जो वेंडर्स होते थे तो उस समय इतने करे जो टाइट रूल नहीं थे कि वहाँ पे उस पर कुछ ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन थे या उस पर रोक लगाया गया था कि आप एक Aadhar Card से कितने नंबर आप ले सकते हो, कितने सिम ले सकते हो। तो उस समय होता था क्या था, आपके एक ही आधार से जो आपने फ़ोटो कॉपी दिया हुआ है, अपना सिम तो आपने लिया लिया, साथ ही साथ वो लोग उसी Aadhar Card से आपके आधार नंबर से कई सारे सिम आप परचेज कर लेते थे और उसका मिसयूज होता था। अब 2024 में जो करेक्शन किया गया है, आपको अगर सिम लेना है तो उसके लिए आपको किसी भी लोकल वेंडर के पास जा रहे हो आप, या फिर आप किसी स्टोर के पास जा रहे हो, ऑथराइज स्टोर पे जा रहे हो किसी भी टेलीकॉम कंपनी के, तो वहाँ पे आपके जो अंगूठ थंब होता है उसका यूज किया जाता है। साथ ही साथ वहाँ पे मोशन पिक्चर क्लिक किया जाता है। पहले क्या था, जो पिक्चर्स क्लिक किए क्लिक किए जाते थे आपको वाइट बैकग्राउंड पे खड़ा करा के फोटोज ले लिया जाता है। लेकिन वहाँ पे अब क्या है कि आपके मोशन पिक्चर क्लिक किए जाते हैं कि जैसा कि आप वहाँ पे खड़े होगे और उसके बाद आपको अपने जो आई होते हैं उसको, आपका जो आई होता है उसको ब्लिंक कराया जाता है और ब्लिंक करके आपके मोशन पिक्चर को क्लिक करते हैं, उससे आपका जो जो सिम होता है तब जाके आपको सिम मिलता है। तो ये कुछ करेक्शन किए गए हैं। लेकिन करेक्शन होने से पहले क्या आपने जो भी सिम लिया है अपने आधार पर और आपके नंबर पर कितने सिम चल रहे हैं, देखिए जो नया रूल आया है उसमें एक आधार पे आप नौ ही सिम यूज कर सकते हो और नौ सिम नौ सिम या नौ सिम से ज़्यादा आपका हो रहा है तो आपके ऊपर यहाँ पे केस दर्ज हो सकता है, आप उसके रडार में हो सकते हो। तो इसके लिए आपको जानना है कि आपके आधार पर कितने सिम चल रहे हैं और क्या आप उसको आपको कैसे डीएक्टिवेट करना है, कैसे रिमूव करना है। उसके लिए करना क्या है आपको, यहाँ पे मैं आपको वीडियो बताने वाला हूँ कैसे यहाँ पे आप पता कर सकते हो तो आपके नंबर पर कितने सिम चल रहे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। देखिए यहाँ पे किसी भी आपको क्रोम ब्राउज़र क्या या कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ पे आपको टाइप करना है जो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, आपको यहाँ पे टाइप करना है टैप कॉप, ये आपको टाइप करके सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद देख सकते हैं जो पहला ही आपको यहाँ पे वेबसाइट मिलेगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस रहेगा। दूरसंचार विभाग का ये ऑथराइज्ड वेबसाइट है।
आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आना है और आपका यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कि टेन डिजिट मोबाइल नंबर, आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर कर देना है। मोबाइल नंबर इंटर कर देते हैं यहाँ पे, चलिए। और जो आपको मोबाइल नंबर वही इंटर करना है जो आपके Aadhar Card से लिंक है, आधार नंबर से लिंक है। तो यहाँ पे हम अपना आधार से लिंक मोबाइल नंबर इंटर कर देते हैं। कैप्चा इंटर करना है तो हम यहाँ पे कैप्चा इंटर कर देते हैं और कैप्चा कैप्चा थोड़ा ध्यान से इंटर करना है इसमें। चलिए हम यहाँ पे इंटर करके इसको वैलिडेट कर देते हैं। तो आपके नंबर पर ओटीपी आ जाएगा। सिंपल आपको करना क्या है, ओटीपी आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। अब वो ओटीपी क्या रहेगा, जो भी ओटीपी आपके पास आएगा उसको सिंपल आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे ही प्रोसेस आगे बढ़ेगा आपके नंबर पर कितने मोबाइल नंबर्स ऐड है ये पूरा डिटेल आपको आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं मेरे मोबाइल जो आधार नंबर है उस पर दो मोबाइल नंबर चल रहे हैं, दो रजिस्टर मोबाइल नंबर है। आपको यहाँ पे शो करेगा लिस्ट बाय लिस्ट। और अगर आपका यहाँ पे नौ या नौ से ज़्यादा सिम यूज हो रहे हैं तो आपको करना क्या है, यहाँ से इसको रिपोर्ट करना है। इसको डीएक्टिवेट करने के लिए आपको यहाँ पे टिक का ऑप्शन आ रहा है, आपको टिक अनटिक करना है। और टिक अनटिक करने के बाद आप इस पर रिपोर्ट कर सकते हैं और रिपोर्ट होने के बाद आपका ये नंबर डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा और अगर, अगर उसका कोई मिसयूज कर रहा है तो। अदरवाइज आपका जेन्युइन नंबर है तो उसको आप रख सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हो। लेकिन आपका अगर आपके नोन नंबर नहीं है, आपके जानकारी का नंबर नहीं है, आपको नहीं पता कि कौन किसका नंबर है ये और कौन यूज कर रहा है, इसको आपको रिपोर्ट कर देना है और डीएक्टिवेट करा देना है। इससे आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा और सिक्योरिटी पर्पज़ से आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद होगा वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।